हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का EDUSESSION में। फ्रेंड्स, जो UP LEKHPAL का 2015 में पेपर हुआ था, तो यहाँ पर जो है हम इसका हिंदी का जो सॉल्व पेपर है वो आपको यहाँ पर पूरा देने वाले हैं। तो हिंदी के जो है 25 क्वेश्चन जो है पूछे गए थे और जो अभी 2022 में जो एग्जाम होना है उसमें भी हिंदी के जो है 25 क्वेश्चन ही आने वाले हैं। सिर्फ इतना फ़र्क हो गया है कि 2015 में जब एग्ज़ाम हुआ था तो वहाँ पर जो है प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 0.8 नंबर जो है दिए जा रहे थे और अब जो है इंटरव्यू ख़त्म हो गया है तो आपको एक क्वेश्चन पर जो है एक नंबर यहाँ पर प्रदान किया जाएगा। तो फ्रेंड्स चलते हैं, शुरू करते हैं अपने वीडियो को। पहला क्वेश्चन है ऊँट के मुंह में जीरा। तो यहाँ पर जो है मुहावरा पूछा गया था, तो इसका जो सही आंसर इसमें है, तो इसका जो सही आंसर है बहुत अधिक खाने वाले को बहुत कम देना, इसका ये सही आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है जूते चाटना। तो जूटने चाटना का जो अर्थ होता है कि खुशामद करना, तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है काली घटा का घमंड घटा, उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पर जो अलंकार है वो यमक अलंकार है। यहाँ घटा और घटा, घटा शब्द जो है दो बार आया है और दोनों बार इसका अर्थ जो है अलग है। यहाँ काली घटा का मतलब है काला बादल और घमंड घटा का मतलब है, यहाँ पर घटा का मतलब है कम होना। एक घटा का अर्थ होगा बादल और दूसरी घटा का अर्थ है यहाँ पर कम होना। तो इस प्रकार से जब एक ही शब्द के दो अर्थ होते हैं तो वहाँ पर यमक अलंकार होता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है अखियां हरि दर्शन की भूखी कैसे रहें रूप रस राची ए बत्तियां सुख सूखी। तो उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर होगा वियोग श्रृंगार रस जो है इसका सही आंसर होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो तद्भव शब्द है वो प्यास शब्द है, वो तद्भव है। बाकी के जो सभी शब्द हैं ये आपके तत्सम हैं, यानी कि तद्भव और तत्सम में ये फर्क होता है। जो तत्सम होते हैं, तत्सम होता है तो तत्सम जो होता है वो संस्कृत का शब्द होता है, यानी कि जो संस्कृत से डायरेक्ट जो है हिंदी में रख दिए जाते हैं वो सब तत्सम, तत्सम शब्द कहलाते हैं। और जो हिंदी के शब्द होते हैं वो आपके तद्भव कहलाते हैं। तो यहाँ पर प्यास जो है आपका तद्भव होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है उदय शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो उदय का जो विलोम शब्द होता है वो अस्त होता है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है यह निम्नलिखित विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। तो यहाँ पर जो तत्सम शब्द है आपका निकृष्ट जो है ये आपका तत्सम है। आगे नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस वाक्य में भविष्य काल है? तो भविष्य काल जो यहाँ पर है ये आपका जो है डी नंबर ऑप्शन इसका सही होगा, मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा। तो ये आपका जो है भविष्य काल होगा। आगे है नेक्स्ट क्वेश्चन, वह अगले साल आएगा, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो वह अगले साल आएगा, यानी कि किसी बात को जो है यहाँ पर अधिकरण कारक होगा, क्योंकि यहाँ पर क्लियरली ये बात कही जा रही है कि वह अगले साल आएगा, वह अगले साल आएगा, तो यहाँ पर आपका अधिकरण कारक हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्य में मोटे छ, छ, छपे शब्द की शुद्ध वर्तनी कौन सी है? तो यहाँ पर जो है अत्याधिक, ये अत्याधिक का आपको शुद्ध रूप बताना है, तो आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, अत्यधिक इस प्रकार से लिखा जाता है। आगे जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिवेणी शब्द में कौन सा समास है? तो त्रिवेणी में जो है द्विगु समास होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्वान शब्द का स्त्रीलिंग क्या होता है? तो विद्वान जो शब्द होता है इसका जब स्त्रीलिंग बनाते हैं तो ये विदुषी बनता है। डी नंबर ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाकू शब्द का बहुवचन क्या होगा? तो फ्रेंड्स चाकू शब्द का जो बहुवचन होता है वो चाकू ही होता है। यहाँ ऑप्शन में चाकुओं लगा है, ये जिस कैंडिडेट का पेपर है तो उसका आंसर गलत है। आप जो है जो भी इसमें ऑप्शन लगे हैं उनको ध्यान ना दें, मैंने जो आपको आंसर बताया है आप उसे देखें, तो इसका चाकू ही होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है, माता जी को, यहाँ पर आपको जो है जो खाली स्थान दिया है यहाँ पर आपको फिल करना है। तो माता जी को शुभाकांक्षा, प्रणाम, स्नेह, आशीर्वाद, तो यहाँ पर माता जी को प्रणाम, ये आपका जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा व्यक्ति जिसके आगे आने का दिन और समय पहले से निश्चित नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? तो ऐसे व्यक्ति को अतिथि बोला जाता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वच्छ शब्द का पर्यायवाची शब्द बताइए। तो स्वच्छ का जो पर्यायवाची शब्द होता है वो होता है निर्मल, तो यहाँ पर जो है इसका सही आंसर हो जाएगा निर्मल, सी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे नेक्स्ट है, प्रमत्त और स्वेच्छाचारी। एक प्रमत्त का अर्थ होता है स्वेच्छाचारी और इसका दूसरा अर्थ बताना है तो दूसरा होगा उन्मत्त, ये इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनक और धतूरा। कनक माना होता है सोना और एक कनक माना होता है धतूरा, तो यहाँ पर सोना जो है आंसर सही हो जाएगा। आगे है रीत अनुसार शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो रीत अनुसार शब्द का संधि विच्छेद जो सही होता है वो होता है रीति अनुसार, ये वाला ऑप्शन डी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है बीस नंबर, तो यहाँ पर आपको क्या बताना है कि प्रश्न संख्या बीस और इक्कीस में इक्कीस के वाक्यों में से कुछ में त्रुटियां हैं, तो जो वाक्य दिए गए हैं उनमें त्रुटियां हैं, तो आपको जो है त्रुटि वाला वाक्य जो है बताना है कि कौन से वाक्य में जो है त्रुटि है। यदि वाक्य में कोई त्रुटि ना हो तो डी वाले गोले को पूरी तरह काला करें। तो इस प्रकार से जो भी यहाँ दिया है तो वो एक बार आप जो है पढ़ लें। अब आगे देखते हैं, मुझे कल दो किलो लीची खरीदने हैं, तो यहाँ पर कौन त्रुटि नहीं है, आपको बताना है जो किसमें जो है त्रुटि नहीं है। तो यहाँ पर जो है इसका सी नंबर ऑप्शन सही होगा, लीची खरीदने हैं।
आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने अपने किताबें बस्ते डाल लो। तो अपने अपने नहीं होगा, यहाँ होगा अपनी अपनी। तो ए नंबर ऑप्शन जो है आपका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, इसमें आप जो है सारे ऑप्शंस पहले एक बार पढ़ लें। तो यहाँ पर जो सही इसका ऑप्शन है वो होगा डी नंबर, वह है प्रमाण सहित अपनी बात बताएगा। ये डी नंबर ऑप्शन जो है आपका सही होगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें भी आपको जो है बताना है कि कौन सा जो है वाक्य आपका सही है। तो इसका जो सही आंसर होगा यहाँ पर वह एक विदुषी महिला थी, वह एक विदुषी महिला थी। ए नंबर ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट है किसी की सहायता करने वाला। तो किसी की सहायता करने वाले को सहायक कहा जाता है। तो यहाँ पर आपका डी नंबर ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है भला चाहने वाला। तो भला चाहने वाला जो है इसका सही आंसर होगा आपका हितैषी। ये आपका जो है बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस वीडियो में हम लोग हिंदी के जो 2015 में लेखपाल भर्ती में जो क्वेश्चन पूछे गए थे तो 25 क्वेश्चन थे, तो वो सारे क्वेश्चन जो है कंप्लीट हो गए हैं। इसके साथ साथ जो है इसका जो ग्रामीण परिवेश और जो जीएस का पोर्शन होता है तो उसके भी सारे क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड कर देंगे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।